हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का M.S SSC notes में। तो दोस्तों आज जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्लास आपके लिए आ रही है, जिसमें कि आपके एग्ज़ाम में जो सबसे ज़्यादा मनोवैज्ञानिक है उनसे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं कॉन्सेप्ट वाले। तो आज हम आपका काफ़ी कॉन्सेप्ट इस वीडियो से क्लियर करने वाले हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि लास्ट में हम कुछ परीक्षण से रिलेटेड, कुछ विधियों से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट जो विधियां हैं उससे क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं पूरा डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक, और जो भी अगर नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको प्रक्रिया दी गई है। आप हिंदी की बुक अगर लेना चाहते हैं तो 260 में अपने होम डिलीवरी अपने घर तक मंगा सकते हैं। बाकी ऑल टेट और SUPERTET नोट्स की प्रक्रिया आपकी स्क्रीन पर है। बाकी सारी जानकारी आपको व्हाट्सएप नंबर पे मिल जाएगी जो कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना किसी देरी के। सबसे पहले बात करेंगे इवान पेट्रोविक पावलोव। पावलोव से स्टार्ट करते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाले जो क्वेश्चन है वो इनसे पूछे जाते हैं और इनसे ज़रूर फंसते हैं। देखिए सबसे पहले तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो ये जो हैं इवान पेट्रोविक पावलोव, ये कहाँ के निवासी हैं? तो भैया ये निवासी हैं आपके रूस के। और ये सिद्धांत के प्रतिपादक कौन से हैं? अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत। अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया था? अगर एग्जाम में पूछता है तो नाम याद रखिएगा, ये है पावलोव जी। ये है चेहरा भी याद रखिए, वैसे चेहरा आपको एग्जाम में दिखेगा नहीं, नाम ही आपको याद रखना होगा, ठीक है। फिलहाल ये तो आप लोग इतनी बेसिक चीजें पहले भी शायद जानते होंगे, लेकिन जो नहीं जानते हैं वो है उपनाम। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली ऐसे नहीं पूछेगा जो चीजें एकदम आजकल चल रहा है कि शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत किसने दिया, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत किसका है, प्रयास तत्परता प्रभाव किसका नियम है, बहुत इजी इजी से हो गए। अब क्या करता है, इसी में से कुछ और डीप क्वेश्चन पूछता है। कैसे पूछेगा चलिए देखते हैं। जैसे पूछता ही है कि ये जो आपका सिद्धांत है, जो पावलोव के जो कुछ और सिद्धांत है उसको और किस किस नाम से जाना जाता है, मतलब इसके और क्या क्या नाम है, ये क्वेश्चन ऐसे बनता है। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट चीजें हैं, या तो कहीं आप लोग नोट करते जाइएगा। देखिए शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत का नाम क्लासिकल सिद्धांत हो या क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत हो, अनुबंधित अनुक्रिया का सिद्धांत लिखा हो, संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत हो, अनुकूलित अनुक्रिया हो या अस्वाभाविक अनुक्रिया का सिद्धांत, इसमें से कोई भी एक अगर आपके एग्जाम में कहीं भी क्वेश्चन में दिख गया और पूछ लिया कि ये सिद्धांत किसका है, नाम एक ही याद रखिए, कौन है? इवान पेट्रोविक पावलोव।
जिन्होंने किस पर प्रयोग किया था? कुत्ते पर। क्यों किया था इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। आखिर इन्होंने प्रयोग करके पाया क्या, क्या हासिल किया जो उन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था। छोटा सा एक इसके बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। पहले तो आप लोग को ये बता देते हैं कि अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत है क्या। ये जो सिद्धांत था इसमें क्या हुआ था, पहले एक छोटी सी आपको हम इनकी स्टोरी बता देते हैं कि ये जो कुत्ते पर प्रयोग किया गया था क्या था। पावलोव ने एक कुत्ते पर प्रयोग किया, वो इसलिए किया जैसे कि मान लीजिए कोई एक कुत्ता था, वो उनको जो है प्रतिदिन क्या करते थे, भोजन देते थे, ठीक है। प्रतिदिन उनका एक नियम था कि एक कुत्ता है और उसके सामने हम भोजन प्रस्तुत करेंगे, और जैसे भोजन प्रस्तुत करते थे उसके मुंह से लार टपकने लगती थी, है ना। और भोजन देने से पहले वो घंटी भी बजाते थे, तो घंटी का जो संबंध है वो कुत्ते से जुड़ गया, यानी जब जब घंटी बजती थी तो कुत्ते को लगने लगा कि अब मेरा भोजन आने वाला है। यही जो है आपकी अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत से रिलेटेड है। अब देखिए, पढ़ भी लीजिए इसके बारे में। इस सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया गया था? 1904 में। किसके द्वारा? आईपी पावलोव, इवान पेट्रोविक पावलोव के द्वारा। इन्होंने कुत्ते के ऊपर प्रयोग किया था। इन्होंने प्रयोग के प्रारंभ में कुत्ते को कई दिनों तक खाने के साथ घंटी बजाकर खाना दिया, है ना, जो मैंने अभी जैसे बताया। कई दिनों तक दोहराने पर इन्होंने पाया कि खाना एवं घंटी में संबंध उत्पन्न हो जाता है और स्वाभाविक क्रिया लार टपकना शुरू हो जाती है। इसके बाद केवल घंटी बजाई परंतु खाना नहीं दिया तो देखा गया कुत्ता स्वाभाविक क्रिया यानी लार टपकाना प्रारंभ कर दिया। वही बात, मतलब जैसे कि आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, आपकी क्लास की मान लीजिए बेल बजती है तो आपको लगता है कि हाँ वन पीरियड खत्म हो गया, यानी कि अब अगले टीचर आने वाले हैं पढ़ाएंगे वो। उसी तरीके से मान लीजिए किसी दिन कोई बालक जो है ऐसे ही बेल बजा के भाग गया, आपको तो लगा शायद अब नए टीचर आने वाले, लेकिन उसने तो ऐसे बेल बजा दिया था, है ना। लेकिन आपका जो माइंड है वो घंटी के ऊपर चला गया कि घंटी बज रहा है, इसका मतलब नए टीचर आने वाले हैं, भले नए टीचर आए या ना आए अलग बात है। तो इसी तरीके से इस कुत्ते का भी जो है संबंध इससे स्थापित हो गया था। यही इनका एक सिद्धांत था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं कुछ और चीजों पे। पूछा जाता है कि ये जो उद्दीपक है, अनुक्रिया है, ये सब क्या होती है? उद्दीपक सर जी क्या है, अनुक्रिया क्या होती है? उद्दीपक मतलब होता है कोई वस्तु, जैसे कि हम उसके सामने जो चीज़ प्रस्तुत कर रहे हैं वो है आपका भोजन, वो क्या है? उद्दीपक। और जो मतलब रिएक्शन होता है, मतलब हमने उसको भोजन दिया कुत्ते को, उसने बदले में क्या किया? लार टपकाना प्रारंभ किया, तो ये आपकी अनुक्रिया हो गई, ठीक है। अब देखिए अनुकूलन के दौरान क्या हुआ, ये अनुकूलन के पहले की बात थी। अब अनुकूलन के बाद क्या, मतलब उस दौरान क्या हुआ, अस्वाभाविक उद्दीपक में घंटी बजाई गई थी और अस्वाभाविक उद्दीपक में आपका भोजन आता है, स्वाभाविक अनुक्रिया में लाल आती है। कभी-कभी स्वाभाविक अनुक्रिया क्या है ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसको आप लोग एक बेसिक सी जानकारी है, इसको आप लोग याद रखिएगा।
अनुकूलन के बाद सिर्फ आपका घंटी और लार ये किया गया था, ठीक है। तो ये इसकी पूरी प्रक्रिया है, मतलब इस सिद्धांत की जो प्रक्रिया है, मतलब इसको स्टार्ट करने के पहले क्या था और स्टार्ट जब किया गया तब क्या क्या किया था, और स्टार्ट करने के मतलब जब खत्म हो रहा था अनुकूलन के बाद उन्होंने रिजल्ट क्या पाया वो ये है। मतलब उन्होंने घंटी बजाई और उसके मुंह से लार आना प्रारंभ हुआ, लेकिन भोजन नहीं दिया, ये चीज है। तो ये चीज फिलहाल आप लोग समझ चुके होंगे। अब देखिए इसका कुछ शैक्षिक महत्व, मतलब कि आखिर इस सिद्धांत का महत्व क्या है, क्यों हम प्रयोग करें, इस सिद्धांत का यूज क्या है। भय निवारण में सहायक होता है। कभी एग्जाम में पूछे जो पावलोव का इनमें से कोई भी एक सिद्धांत दे दे कि ये, अ, निम्नलिखित में से सहायक है, ऑप्शन दे दिया भय निवारक में सहायक, तो आप इसको टिक लगाएंगे, बिल्कुल सही होगा। ये समाजीकरण में भी सहायक है, अनुशासन विकसित करने में भी सहायक है, स्वभाव एवं आदत निर्माण में भी सहायक है। तो इसका ये जो है शैक्षिक महत्व है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। तो ये थे पावलोव, बढ़ते हैं स्किनर। ये भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट मनोवैज्ञानिक हैं, B F Skinner, Burrhus Frederic Skinner इनका पूरा नाम है। और इन्होंने जो सिद्धांत दिया था वो है क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन का जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया, आपके स्किनर के द्वारा। अब इनका जो सिद्धांत है वो कौन-कौन सा है, कौन-कौन से नाम से जाने जाते हैं, जैसे कि सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, अनुक्रिया उद्दीपन का सिद्धांत, कार्यात्मक प्रतिबद्धता का सिद्धांत, साधनात्मक अनुबंध, स्किनर बॉक्स प्रयोग, और ऊपर कर देते हैं सारे आपको क्लियर दिखेगा। तो ठीक है, स्किनर बॉक्स और R S theory, R S theory ये भी इन्हीं के द्वारा दिया गया। तो अगर इनमें से कोई भी एग्जाम में कोई भी सिद्धांत आ जाता है तो नाम याद रखिए बी एफ स्किनर, ठीक है, याद रहेगा। चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब चलिए थोड़ा सा ये जो सिद्धांत है क्रिया प्रशोध या सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, ये है क्या? जैसे अभी मैंने पावलोव का जो प्रयोग पढ़ा था वही इसमें भी है, कुछ इसमें इन्होंने किस पर प्रयोग किया था इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं, जरूरी है पता रहना। जैसे कि पूछा यह जाता है कि ये प्रयोग कब किया गया था। देखिए इस सिद्धांत का प्रतिपादन 1938 में किया गया था बी एफ स्किनर के द्वारा। इन्होंने सफेद चूहे पे प्रयोग किया था। किस चूहे पे? सफेद चूहे पे 1938 में, और कबूतर पे 1943 में। कबूतर पे 1943 में किया था और चूहे पर 1938 में। ये डिफरेंस है। अब देखिए प्रयोग किया और यह सिद्धांत जो है थॉर्नडाइक के प्रभाव के नियम, किस नियम पे? प्रभाव के नियम पे। कभी एग्जाम में पूछ सकता है जो स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत है या सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत है, ये थॉर्नडाइक के किस नियम पे आधारित है? तो ये थॉर्नडाइक के प्रभाव के नियम पे आधारित है। कैसे? अब अभी आपको समझ में आएगा जब आप ध्यान से देखेंगे। देखिए अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक स्किनर बॉक्स में भूखे चूहों को बंद कर दिया। बॉक्स की दीवार पर एक लीवर लगा होता है, लीवर यानी कि जो कुंडी होती है, दरवाजा टाइप का जो होता है वो, जिसका संबंध बॉक्स पर लगे भोजन से होता है। उस बॉक्स में चूहे द्वारा कई बार अनुक्रिया की जाती है। संयोग से क्या होता है, चूहे का पंजा उस लीवर पर पड़ जाता है और बॉक्स पर लगे भोजन पात्र से उसे भोजन मिल जाता है। किसको? चूहे को। ठीक है, धीरे धीरे चूहे द्वारा लीवर दबाने में कम समय लगने लगा। पहले क्या था, बहुत बार प्रयास करता था, लेकिन उसको पता हो गया कि इसको दबाने से हमें भोजन मिलना प्रारंभ हो जाएगा, इसीलिए उसको समय कम लगने लगा। और एक समय ऐसा आता है कि चूहा जब भी बॉक्स में छोड़ा जाता है तो वो क्या करता है, वो बिना किसी गलती के लीवर को दबाता है। अब वो कुछ नहीं करता, उसको पता हो गया कि हम अगर इसे लीवर को दबाएंगे तो हमें जो है भोजन मिल जाएगा, तो बिना कुछ इधर उधर की प्रतिक्रिया किए वो सीधे लीवर पे अटैक करता है और फिर भोजन उसे मिल जाता है। इस तरीके से चूहे ने बॉक्स में लीवर दबाने की अनुक्रिया को सीख लिया। यही जो थी अनुक्रिया थी। ठीक है, तो ये इन्होंने प्रयोग किया था। अब स्किनर ने उन्नीस सौ तिरालीस में चूहे जैसा ही प्रयोग कबूतर पर भी किया था। ठीक है, और इस सिद्धांत में जो स्किनर का सिद्धांत है, इन्होंने एस आर जो थॉर्नडाइक को है, जो थॉर्नडाइक नियम था उसको आर एस में बदल दिया। एस आर थ्योरी को इन्होंने आर एस में बदल दिया। मतलब क्या है, देखिए इसमें पहले अनुक्रिया की जाती थी, फिर बाद में पुनर्बलन, अब पहले पुनर्बलन फिर अनुक्रिया, तो ये जो है इसको परिवर्तित कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से आप लोग इसको भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए ये तो सिद्धांत हो गया कि आखिर स्किनर ने किस पर प्रयोग किया, उसका महत्व क्या था। चलिए इसका प्रयोग जान लेते हैं, इसका शिक्षा में क्या महत्व है, इस सिद्धांत से फायदा क्या होगा। ठीक है, क्यों पढ़ रहे हैं हम इस सिद्धांत को, क्यों पढ़ रहे हैं? देखिए इसका मतलब ये है कि इस सिद्धांत के द्वारा बालक में अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन किया जा सकता है। कभी एग्जाम में पूछे कि किस सिद्धांत के द्वारा बालकों में अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन किया जा सकता है, क्रिया प्रसूत दे देगा तो याद रखिए, या सक्रिय अनुबंधन दे देगा, याद रखिएगा, वही टिक कीजिएगा। दूसरा, वांछित अनुक्रियाओं के पुनर्बलीकरण से बालकों को प्रोत्साहन मिलता है और वे उचित व्यवहार करने लगते हैं। क्रिया के अनुसार सकारात्मक एवं नकारात्मक पुनर्बलन तुरंत देना चाहिए, क्योंकि देर करने से इसका प्रभाव कम हो जाता है। कभी-कभी कहते हैं कि कोई भी काम करो तुरंत फीडबैक देना चाहिए। अगर अच्छा कार्य किया है तब भी उसको फीडबैक तुरंत देना है, अच्छा कार्य नहीं किया है तब भी। निगेटिव एंड पॉजिटिव जो भी आपका फीडबैक हो दोनों तुरंत देना चाहिए। तो ये सभी इसके शिक्षा में महत्व हैं। अब बढ़ते हैं अगले मनोवैज्ञानिक पे, इंस्टेंट आइडिया वाले। इंस्टेंट आइडिया मैं क्यों कह रहा हूँ, अंतर्दृष्टि सूझ का सिद्धांत इसी पे आधारित है। अभी चलिए इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कि प्रतिपादक जो है आपके मैक्स वर्दिमर, प्रयोगकर्ता जो है आपके कोहलर हैं। प्रयोग किया किस पर, चिंपैंजी वनमानुष, और उसका नाम क्या रखा था, सुल्तान। सहयोगकर्ता, इसमें सहयोग किसने दिया था, कोफका। ये सभी जो है गेस्टाल्टवादी हैं, ये याद रखिएगा, इन सभी का नाम जो है गेस्टाल्टवादी में आता है और इसमें सूत्र चलता है पूर्ण से अंश की ओर। ठीक, चलिए उपनाम सीखने का गेस्टाल्ट सिद्धांत, ये जो नाम है इसका गेस्टाल्ट सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। अब पूछा ही जाता है जो कोहलर हैं कहाँ के निवासी थे, ये भी जान लीजिए। ये थे आपके जर्मनी के, ये हैं कोहलर जी। ठीक है, ये आपके कहाँ के थे, जर्मनी के थे। इतनी चीजें क्लियर हो गई भैया, लाइक कर देना अगर इतनी चीज क्लियर हो गई होगी सभी लोग। चलो अब बढ़ते हैं, थोड़ा सा इस सिद्धांत को भी समझ लेते हैं। भाई आज सारे मनोवैज्ञानिक के ना जो सिद्धांत है उसको समझ ही लेते हैं, क्यों बार बार पुस्तक पढ़ना, उसको डीप में खोजना, शॉर्ट में कम समय में आपको सारी चीजें पता चल जा रही है ना, इतना ही बहुत है। देखो अंतर्दृष्टि या सोच का सिद्धांत, इसमें क्या हुआ था, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। इस सिद्धांत को गेस्टाल्ट सिद्धांत भी कहते हैं। इसके अनुसार व्यक्ति अपनी संपूर्ण परिस्थितियों को अपनी मानसिक शक्ति से अच्छी तरह से सीख लेता है। अपनी मानसिक शक्ति यानी कि मेंटल जो उसकी दिमागी जो शक्तियां है ना, उसके द्वारा अच्छी तरीके से क्या करता है, सीख लेता है। चलिए अब इसका प्रयोग जान लेते हैं। इन्होंने प्रयोग जो किया था, क्यों किया था और क्या फायदा मिला। कोहलर ने एक भूखे चिंपैंजी का एक कमरे में बंद कर दिया, मतलब उसको जो है इसको को लगा दिए, ठीक है। हाँ, कोहलर ने एक भूखे चिंपैंजी को, जिसका नाम सुल्तान था, उसको क्या किया, एक कमरे में बंद कर दिया। कमरे की छत में कुछ केले इस प्रकार टांग दिए जो उसकी पहुंच से बाहर थे। एक कमरे में बंद किया और कमरे के ऊपर केला टांग दिया, जो कि चिंपैंजी पकड़ नहीं पा रहा, उसकी ऊंचाई बहुत ज्यादा थी। चलिए अब आगे देखिए क्या किया उन्होंने। कमरे में कुछ ही दूर पर तीन चार खाली बॉक्स रख दिए, बॉक्स छोटे छोटे तीन चार खाली खाली बॉक्स रख दिए। चिंपैंजी ने उछल उछल कर केले लेने का प्रयास किया, लेकिन सफलता नहीं मिली। चलिए ये भी इनके प्रयोग का हिस्सा था।
कुछ समय बाद उसने खाली बॉक्सों में देखकर उन्हें केले के नीचे खींचकर उस पर चढ़ गया और केले को प्राप्त कर लिया। मतलब जो बॉक्स रखा था उसने क्या किया, बॉक्स को लाया और जहां केला टंगा था वही नीचे रख के उसके ऊपर चढ़ गया। ठीक है, तो उसको क्या मिल गया, केला मिल गया। अब देखिए ये क्या हो गया, यह उसकी सूझ ही है, उसकी जो है ये क्या है, सूझ है। सूझ मतलब आइडिया, सूझ मतलब होता है अचानक दिमाग में आ गया जैसा है कि ये बॉक्स रखा है इसको इधर रख लिया जाए, तुरंत हमको ये काम फिनिश हो जाएगा, ऐसा उसके दिमाग में आ गया, जिसने उसे अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफलता दी। चिंपैंजी के समान बालक भी सूझ द्वारा ही सीखते हैं। तो इन्होंने प्रयोग करके ये समझ लिया कि बालक भी जो है इसी तरीके से सीखते हैं। ठीक है, ये किसका था, कोहलर जी का। तो कोहलर ने क्या निष्कर्ष निकाला था, चलिए ये भी पढ़ लीजिए, एग्जाम में जरूर पूछ सकता है इससे रिलेटेड। देखिए इनका कहना था जीव संपूर्ण वातावरण का प्रत्यक्षीकरण करता है और उसके आधार में उसमें सूझ उत्पन्न होती है, इससे वह अपनी समस्या का समाधान करना सीख लेता है। कहने का मतलब यह है कोई भी जीव यानी कोई भी व्यक्ति, जीव में मतलब मनुष्य भी आते हैं और आपके जो चिंपैंजी या जानवर या कुछ भी कह लीजिए, ठीक है, संपूर्ण जीव में सब लोग आ जाते हैं। हर एक जीव क्या करता है, इस वातावरण का प्रत्यक्षीकरण करता है। प्रत्यक्षीकरण मतलब क्या होता है, मतलब हमने चीजों को देखा, ऑब्जर्व किया, ये चीजें क्या है, समाज में ये सारी चीजें क्या हो रही है, और हमें जो भी समस्या आ रही है उसका समाधान हम स्वयं से करना प्रारंभ करते हैं। तो यही इनका निष्कर्ष था। संक्षेप की बात करें, इसका क्या अर्थ निकला, क्षेत्र का प्रत्यक्षीकरण होना तथा उस क्षेत्र का पुनः संगठन करना ही सूझ या अंतर्दृष्टि है, ये इसका संक्षेप में अर्थ निकला। ठीक है, चलिए अब इसका शिक्षा में महत्व जान लेते हैं कि आखिर हमने इस सिद्धांत को पढ़ा तो फायदा क्या मिलेगा, मतलब हम किस चीज में हमें ये हेल्प मिलेगी। जैसे समस्या समाधान आधारित शिक्षा में यह हेल्प करेगी, लक्ष्य प्राप्ति में सहायक है यह सिद्धांत, स्वयं खोज कर सीखना इसमें भी सहायता देती है, रचनात्मक कार्यों के लिए उपयोगी होती है और समझ पर अधिक बल देता है। ये जो सिद्धांत है सूझ का, तर्क विश्लेषण की क्षमता उत्पन्न करता है और बालक के सामने स्पष्ट लक्ष्य प्रस्तुत करना चाहिए। ये सारी जो है इस सिद्धांत का शैक्षिक महत्व है, जो कि शिक्षा के क्षेत्र में महत्व है। इनमें से कोई भी एक टॉपिक उठाएगा उसको क्वेश्चन में डाल देगा, ऑप्शन में दे देगा किस सिद्धांत से रिलेटेड है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए इस पॉइंट को आपके लिए लाया गया है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा।
तो अब आते हैं भैया बंडूरा जी पे। बंडूरा क्या कह रहे हैं इनके बारे में जान लेते हैं, है ना। बंडूरा ये जो है सामाजिक अधिगम सिद्धांत के जनक हैं, ठीक है। सामाजिक अधिगम किसका है? अल्बर्ट बंडूरा। अब निवासी कहाँ के थे? कनाडा के थे। सिद्धांत कब दिया? 1977 में। प्रयोग किस पर किया? बॉबी डॉल, जीवित जोकर, जीवित जोकर पे, ठीक है, बेबी डॉल कह सकते हैं वैसे। इस सिद्धांत में अनुकरण द्वारा सीखा जाता है। पूछा यह जा सकता है किस सिद्धांत में अनुकरण के द्वारा सीखा जाता है, तो वो कौन सा है? सामाजिक अधिगम। किसके द्वारा दिया गया? अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा। ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं, इसको आप लोग याद रखिएगा। चलिए, सामाजिक अधिगम का अर्थ क्या होता है इसके बारे में जान लीजिए। दूसरों को देखकर उनके अनुरूप व्यवहार करने के कारण एवं दूसरों के व्यवहार को अपने जीवन में उतारने तथा समाज के द्वारा स्वीकृत व्यवहारों को धारण करने तथा अमान्य व्यवहारों को त्यागने का कारण ही सामाजिक अधिगम कहलाता है। अगर आपकी सिंपल भाषा में बात करें तो साधारण सी भाषा में कहने का मतलब ये है कि जो भी समाज के अनुकूल व्यवहार है, जो लोग एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ ये व्यवहार जो है सभी के लिए हित में है, इससे किसी का नुकसान नहीं होने वाला है, उस व्यवहार को हम देख देख के क्या करते हैं, फॉलो करते हैं, अपने अंदर उन गुणों को लाते हैं। यही होता है सामाजिक अधिगम, ठीक है, जो कि किससे होता है? अनुकरण के द्वारा। अनुकरण मतलब नकल करना, ठीक है। चलिए अब, अब ये सिद्धांत के बारे में जानते हैं कि ये सामाजिक अधिगम सिद्धांत में होता क्या है। देखिए, इन्होंने एक प्रयोग क्या किया। इस प्रयोग में बंडूरा ने बच्चों को पांच मिनट की फिल्म दिखाई। पांच मिनट की क्या की फिल्म दिखाई। देखिए इस तरीके से कुछ फिल्म थी, पांच मिनट की फिल्म दिखा दी। कौन? बंडूरा जी ने। उसके बाद फिल्म में एक कमरे में बहुत से खिलौने रख दिए गए। फिल्म दिखा दिया गया और कमरे में ढेर सारे खिलौने रख दिए। अब क्या किया उन्होंने, उन खिलौनों में से एक बॉबी डॉल, जिसे बड़ा गुड्डा कहते हैं, आप लोग टेडी बियर कह सकते हो, ठीक है, बड़ा सा गुड्डा रख दिया। एक बालक कमरे में प्रवेश करता है और खिलौनों के प्रति क्या करता है, क्रोध प्रति आक्रामक, क्रोध प्रकट करता है। मतलब जो खिलौना देखता है ना, उसे क्रोध उत्पन्न होता है, ठीक है, और एक खिलौनों के प्रति आक्रामक हो जाता है। एक खिलौना रखा था, आक्रामक हो, यानी गुस्सा उसके अंदर बहुत चढ़ जाती है उस बालक को, जैसे वो खिलौना देखता है। अब यहां तक का भाग सभी बालकों को दिखाया गया। उसके बाद बालकों को तीन समूह में बांट दिया गया। पहले समूह का जो था उसके आगे की फिल्म दिखाई गई, जिसमें उस बालक को क्रोध के लिए दंडित किया गया, यानी उसको पनिश किया गया। दूसरे समूह को आगे दिखाया गया, क्रोध के बदले बालक को पुरस्कार दिया गया, ठीक है, इस तरीके से। तीसरे समूह को दिखाया गया कि उस बालक को न दंड मिला न पुरस्कार मिला।
तो ये ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ रही होगी। फिल्म दिखाया, उसको तीन तीन भाग में बच्चों को डिवाइड किया और एक जो समूह था उसमें दिखाया कि क्या होता है कि दंडित किया जाता है, दूसरे समूह को दिखाया कि क्रोध के बदले में उसको क्या मिला, पुरस्कार मिला, और तीसरे वाले को न दंड मिला न पुरस्कार। फिल्म दिखने, दिखाने के बाद सभी बच्चों को खिलौनों के साथ एक कक्ष में बिठाया गया। चलिए बिठा दिया गया, अच्छी बात है। और उसका निरीक्षण किया गया तो पाया गया कि जिन बच्चों ने खिलौनों के प्रति आक्रामक व्यवहार के प्रति पुरस्कार वाली फिल्म देखी, उन बच्चों ने खिलौनों के प्रति आक्रामकता दिखाई, और जिन्होंने दंडित करने वाली देखी उन्होंने कम आक्रामकता दिखाई। मतलब क्या समझ में आया कि बच्चों को जैसा दिखाया गया वो उसी चीज को फॉलो करना प्रारंभ कर दिए। उनको फिल्म में दिखाया गया कि कैसे गुस्सा हो जाता है किसी चीज को देख के, तो वही चीज वो भी फॉलो करना स्टार्ट हुए। और किसी को दिखाया, कुछ बच्चों को दिखाया गया कि अगर आप ऐसा करोगे तो आपको पनिशमेंट मिलेगी, तो वो कम गुस्सा दिखाते थे। तो यही इसका निष्कर्ष है। अब कुछ और बातें जान लेते हैं। जैसे ये एक छोटी सी कहानी थी, कहानी के रूप में आप इसे समझ सकते हैं, है ना। देखिए, बंडूरा ने अनुकरण के चार चरण बताए। कौन कौन सा था? अवधान, धारणा, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। ये चार चरण हैं, पूछा जाता है परीक्षा में, याद जरूर रखिएगा। अब देखिए, बंडूरा के अनुसार व्यक्ति स्वयं की क्रियाओं को तीन तरीके से संकलित कर सकता है। वो कौन सा तरीका है? स्वनियंत्रित, स्वनिर्देशित, स्वपुनर्बलन। ठीक है, ये चीजें हैं। अब देखिए, ये हमने सब कुछ पढ़ लिया। अब इसका शिक्षा में प्रयोग क्या है, मतलब हमें जो है इस सिद्धांत से क्या फायदा होने वाला है, इसका प्रयोग क्या क्या है। शिक्षक छात्रों के सामने आदर्श व्यवहार वाले मॉडल प्रस्तुत करें। कहने का मतलब ये है, इस सिद्धांत का एक साधारण सा कहने का मतलब ये है कि आप जैसा व्यवहार करेंगे, आप ही को देखकर बालक भी वैसा व्यवहार करना प्रारंभ करेगा। अगर आप एक आदर्श रूप में एक अच्छा व्यवहार बच्चों के सामने प्रस्तुत करेंगे तो बच्चा भी एक अच्छा व्यवहार ही प्रस्तुत करेगा, वैसा ही बन जाएगा, आप ही को देख के फॉलो करेगा। दूसरी, बुरे व्यवहार उपस्थित न होने दें, यानी कि आपके कक्षा में जो बैड बिहेवियर है उसको आने ही ना दें, उसको आपको रोकना है। स्वनियंत्रण की विधि अपनाएं, स्वयं से नियंत्रण करना प्रारंभ करें। शिक्षक विश्वास दृढ़ करने वाले संदेश देकर एवं अन्य व्यक्तियों की सफलता दिखाकर छात्रों में स्वप्रभावशीलता का विकास कर सकते हैं। तो इन सभी में ये जो सिद्धांत है बंडूरा का सामाजिक अधिगम क्या करता है, हेल्प करता है। तो इससे कोई भी क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखिएगा सभी सामाजिक अधिगम से रिलेटेड हैं। ठीक है, इसीलिए मेरा बताने का उद्देश्य यही है।
आ जाते हैं C L Hull, Clark L Hull इनका पूरा नाम है, निवासी थे यूएसए के। इन्होंने प्रयोग किया बिल्ली एवं चूहा, ठीक है, और इन्होंने जो है थार्नडाइक की पद्धति पे आधारित है। इनका जो सिद्धांत है किस पे? थार्नडाइक की पद्धति पे आधारित है। यह सिद्धांत आवश्यकता पर बल देता है, आवश्यकता पर बल देता है। जब जरूरत पड़ती है तभी इस सिद्धांत की जरूरत भी तभी आती है, यानी जब आग लगे तब कुआँ खोदो, ऐसी हाल। अभी समझ में आ जाएगा सब कुछ। चलिए कुछ उपनाम जान लीजिए, जैसे कि इनमें से कोई भी एक नाम, एक सिद्धांत रहे, पूछ ले किसका है, सी एल हल का नाम याद रखिए। जैसे प्रबलन का सिद्धांत किसका है? सी एल हल। सबलीकरण का सिद्धांत किसका है? सी एल हल। चालक न्यूनता का सी एल हल। क्रमबद्ध अधिगम का सिद्धांत, सतत अधिगम का सिद्धांत, यथार्थ अधिगम का सिद्धांत, अंतर्नोद न्यूनता का सिद्धांत। तो इनमें से कोई भी अगर एक आपके एग्जाम में पूछ ले कि एक सिद्धांत किसका है, तो सी एल हल का नाम जरूर याद रखिएगा। अब बात इनकी जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो पुनर्बलन का सिद्धांत। ये पुनर्बलन का सिद्धांत क्या है? देखिए सी एल हल ने यह सिद्धांत थार्नडाइक की पद्धति एवं पावलोव की पद्धति पर इन्होंने यह सिद्धांत दिया है, और यह सिद्धांत आवश्यकता पर बल देता है। किस पर बल देता है? आवश्यकता पर। हल के अनुसार सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है। हल ने इस सिद्धांत में बताया कि कोई भी प्राणी उसी कार्य को सीखता है जिसमें उसकी किसी आवश्यकता की पूर्ति हो। यानी कि अगर आपको आपकी कोई आवश्यकता है, जैसे कि आपको पढ़ना ही है, आपको लगता है कि अगर आज मैं पढ़ लेता हूँ तो हो सकता है मुझे आ, कोई नौकरी मिल जाए, या मुझे कुछ और ज़्यादा उपहार मिले, पुरस्कार मिले, या कुछ आपकी कोई उद्देश्य होती है, जब उसकी पूर्ति अगर आपको उसमें दिखती है तभी आप वो कार्य करते हैं। वही है आवश्यकता का सिद्धांत। ये सी एल हल का जो पुनर्बलन का सिद्धांत है यही कहता है। चलिए, और स्किनर ने क्या कहा था? इस सिद्धांत को अधिगम का सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया। पूछा जा सकता है किसने जो है अधिगम का सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत, यानी जो सी एल हल का पुनर्बलन का सिद्धांत है, सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत किसने बताया? तो स्किनर ने। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। चलिए शैक्षिक महत्व की बात करते हैं कि आखिर इसका प्रयोग यानी इसका जो बेनिफिट है, हम क्यों पढ़ रहे हैं इस सिद्धांत को। इससे होता क्या है, बालकों को प्रेरित किया जाता है, उद्देश्य एवं लक्ष्य स्पष्ट होते हैं। ठीक, छात्रों की आवश्यकता को ध्यान में रखकर ही पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना चाहिए, इस सिद्धांत का जो नियम है। और यह सिद्धांत सीखने में प्रेरणा पर बल देता है, मोटिवेशन पे। तो ये सारे जो है शैक्षिक महत्व हैं, जो कि शिक्षा के क्षेत्र में इनका योगदान है, इस पे आधारित जो है ये आपका सिद्धांत है।
आते हैं आपके थार्नडाइक। भैया थार्नडाइक तो आपके बहुत ही माने जाने मनोवैज्ञानिक हैं, है कि नहीं? ये तो बहुत अच्छे से आप लोग जानते होंगे। थार्नडाइक हैं, अमेरिका के हैं, बिल्ली पर प्रयोग किए थे और मांस और मछली का टुकड़ा, ये जो उद्दीपक था, ये सब चीज़ आप लोग जानते होंगे। इनके बारे में बहुत कुछ पहले से आपको शायद पता होगा क्योंकि इतनी बार पढ़ाया पढ़ा है आप लोगों ने, फिर भी अब आप लोग जान लीजिए। उपनाम यानी कि अब इनके कुछ जो सिद्धांत हैं, जैसे प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, आवृत्ति बार बार का सिद्धांत, उद्दीपक अनुक्रिया का, एसआर बॉन्ड का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, अधिगम का बंध सिद्धांत। इनमें से कोई भी एक सिद्धांत आ जाए पूछे किसका है तो नाम याद रखिए, one and only Thorndike. Thorndike ने सीखने के कुल आठ नियम दिए। आठ नियम दिए भैया, कैसे? तीन मुख्य नियम दिए थे और पांच गौण नियम। तीन मुख्य नियम क्या थे? अभ्यास, तत्परता एंड प्रभाव। ये आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। प्रभाव के नियम को संतोष या असंतोष का नियम भी कहा जाता है, ठीक है। पांच गौण नियम क्या थे, जिसे सहायक नियम कहते हैं। जैसे कि देखा जाए बहुप्रतिक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, आत्मीकरण का नियम, संबंधित परिवर्तन का नियम। ये पांच गौण नियम थे। तत्परता का नियम क्या कहता है, चलिए जल्दी जल्दी थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में। जो तत्परता का नियम है, कार्य को करने के लिए तत्पर हो, हो तो जल्दी कर पाओगे, हो तो मतलब किसी कार्य को करने के लिए आप एकदम उत्सुक रहो। तत्पर का मतलब उत्सुक है ना, आपके अंदर मतलब एकदम लगे कि अब मुझे ये कार्य करना है, एकदम कैसे भी करके जल्दी से मुझे इस कार्य को कंप्लीट करना है, तो उस काम को आप जल्दी कर लोगे। अभ्यास का नियम क्या कहता है? अभ्यास या उपयोग का नियम, यदि कोई कार्य पहले किया है और जब उसे दोबारा करेंगे तो पुनः मस्तिष्क में आ जाता है। जैसे आपने कोई काम पहले किया, फिर से वही काम फिर से मिल गया, तो आपको क्या होता है, प्रैक्टिस हो जाती है, दिमाग में वो चीज फीड हो जाती है। अनुपयोग का नियम, यदि किसी किए हुए कार्य को पुनः नहीं करते तो मस्तिष्क भुला देता है। जैसे आपने एक बार किसी क्वेश्चन को सॉल्व किया, उसके बाद आपने छोड़ दिया एक महीने दो महीने के लिए, फिर से वही क्वेश्चन आता है, तो आपके माइंड में क्या होता है, वो चीज भूल जाती है, है ना। अब संतोष का नियम या प्रभाव का नियम, यदि किसी कार्य को करने पर हमें संतोष प्राप्त होता है हम उसे दोबारा करेंगे, यदि असंतोष होता है तो दोबारा नहीं करेंगे। मतलब हम किसी काम को कर रहे हैं, हमको अच्छा फील हो रहा है कि हमने ये काम को किया, ये अच्छा लग रहा है, और नहीं अच्छा लगता फिर आप उस काम को दोबारा नहीं करते। यही होता है प्रभाव का नियम, जिसे संतोष का नियम भी कहते हैं। चलिए, शिक्षा के क्षेत्र में इसका महत्व क्या है? बड़े एवं मंद बुद्धि के लिए उपयोगी है, शिक्षा के प्रति रुचि लाता है और सफलता के प्रति आशा उत्पन्न करता है। तो ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आती हैं। अब आते हैं आज के कुछ लास्ट यानी कि आखिरी मनोवैज्ञानिक हैं आपके, इनका नाम है आपका जीन पियाजे।
जीन पियाजे का नाम वैसे आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। इन्होंने चार अवस्थाओं की पहचान की थी। कौन कौन सी? संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक, जिसे अमूर्त अवस्था भी कहते हैं। चलिए, समय अवधि पता है, जीरो से दो, दो से सात, सात से बारह, बारह से पंद्रह, ये सब आप लोग पढ़ चुके हैं। चलिए, संवेदी प्रेरक जो अवस्था होती है, यानी संवेदी पेशी अवस्था भी कहते हैं इसे, ये जीरो से दो वर्ष होती है। इसमें क्या होता है? शिशु अपनी संवेदनाओं एवं शारीरिक क्रियाओं के माध्यम से सीखता है। कहते हैं बालक के हाथ, पैर, नेत्र उसके प्रारंभिक शिक्षक होते हैं, है ना। वह वस्तुओं को देखकर, सुनकर, स्पर्श करके ज्ञान ग्रहण करता है, यानी उसके हाथ, पैर, नेत्र ही क्या करते हैं, उसके मतलब उसको सिखाते हैं, उन चीजों को छू छू कर महसूस करता है कि ये सब क्या है, ठंडा है, गर्म है। और इस अवस्था में शिशु अपने हाथ पैर चलाना एवं बोलना सीख जाता है। ये आपका सभी संवेदी पेशी अवस्था में होता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष, इसमें क्या होता है, शिशु दूसरों के संपर्क से खिलौने एवं अनुकरण के माध्यम से ज्ञान ग्रहण करता है, यानी कह लीजिए नकल करना प्रारंभ करता है। शिशु अक्षर लिखना, गिनती गिनना, रंगों को पहचानना आदि सीख लेता है इस अवस्था में। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में क्या होता है, इस अवस्था में चिंतन की शुरुआत हो जाती है, लेकिन उसका चिंतन मूर्त वस्तुओं तक ही सीमित होता है। मूर्त मतलब जो चीज उसको सामने दिख रही है, सिर्फ वही तक वो समझ पाता है। जो चीज जैसे कल्पना के आधार पर, जैसे आपने लंदन नहीं देखा, कहीं आपने कोई ऐसी चीज है जो आपने कभी सामने नहीं देखी, लेकिन उसके बारे में हम बात कर रहे हैं तो उसको समझ में नहीं आएगी जब तक उसको सामने वो चीज दिखाया ना जाए। ये होता है मूर्त। बालक अंतर करना, तुलना करना, दिन, तारीख आदि बताने में योग्य हो जाता है। ये सभी आपकी मूर्त संक्रियात्मक में होता है। सबसे अच्छी जो होती है, यानी जो थोड़ा सा परिपक्व होता है, वो है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जिसे अमूर्त अवस्था भी कहते हैं। अमूर्त मतलब जो चीज आपके सामने नहीं भी है, फिर भी आप उसके बारे में कल्पना करके कुछ उसका हल निकाल लेते हैं। जैसे इस अवस्था में किशोर मूर्त के साथ साथ अमूर्त चिंतन करने में योग्य हो जाता है। इस अवस्था में चिंतन, कल्पना, निरीक्षण, समस्या समाधान करना आदि मानसिक योग्यताओं का विकास हो जाता है। ठीक है, ये सारी चीजें औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में हो जाती हैं। तो ये थे आज के मनोवैज्ञानिकों के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन इनसे बन सकते थे, उनके जो प्रयोग थे, प्रयोग से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे, वो सभी हमने डिस्कस कर लिए। अब कुछ लास्ट जो बचा है वो है प्रमुख विधियां। चलिए कुछ विधियां हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। पूछ लेता है, वैसे आप लोग एकदम फटाफट, अ, फास्ट इसका रिवीजन कर लीजिएगा, अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण विधि मॉर्गन एवं मुरे। रोशा स्याही धब्बा परीक्षण किसने दिया? हरमन रोशा। बाल अंतर्बोध परीक्षण विधि लियोपोल्ड लियोपोल्ड ब्लैक, ठीक है। वाक्य पूर्ति परीक्षण यॉन व टेंडलर हैं।
व्यवहार परीक्षण विधि किसका है? मे एवं हॉटसन। किंडरगार्टन किसका है? फ्रॉबेल। मनोविश्लेषण विधि सिगमंड फ्रायड। स्वप्न विश्लेषण सिगमंड फ्रायड थे, ठीक है। कथानक बोध परीक्षण मॉर्गन एवं मुरे का है। ये सब विधियां हैं दोस्तों, इसको आप लोग फटाफट रिवीजन कर लीजिए। विनेटका विधि कार्लटन वॉशगन, ह्यूरिस्टिक विधि होमस्ट्रॉन्ग, समाजमिति किसका है? जे एल मोरनो। स्वतंत्र शब्द साहचर्य परीक्षण विधि फ्रांसिस गाल्टन का है। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण ये किसका है? टर्मन का। भूल भुलैया परीक्षण पेरेटियस, आप लोगों ने सुना होगा, ये है आपकी पेरेटियस। अगला देखिए प्रोजेक्ट विधि आपके किलपैट्रिक हैं। मापनी भेदक विधि के ये भी किलपैट्रिक ही हैं। डाल्टन विधि का आपका मिस हेलेन पार्कहर्स्ट, पार्कहर्स्ट यहाँ पे आप लोग नाम याद रखिए। मॉन्टेसरी विधि के मारिया मॉन्टेसरी हैं और ड्रेकाली विधि के ओविड ड्रेकॉली। तो इस तरीके से आपकी कुछ विधियों हैं, विधियां थे जिनके प्रतिपादक के नाम आपके स्क्रीन पर दिए थे, इनको आप लोग नोट कर लीजिएगा, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो ये जो टॉपिक वाली क्लास थी आपको कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताइए, ठीक है। कमेंट करके बताइए कि आपको ये क्लास कैसी लगी है, क्या आपको इसी तरीके के क्लास और भी लाई जाए। तो इसके लिए आप सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके जिनको इस टॉपिक में समस्या है। तो ठीक है दोस्तों, सभी से मिलते हैं अगली क्लास में। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करके जाइए। नोट्स की प्रक्रिया आपकी स्क्रीन पर है, अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं तो इसके माध्यम से आप नोट्स ले सकते हैं। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।